शिक्षा जगत से जुड़े कोई भी नोटिफिकेशन एवं अपनी तैयारी को आसान और बेहतर एवं हमेशा कुछ नया सीखने के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले।
तो आइए दोस्तों, आज के क्लास में फिर से आपका भाई यहाँ पे लेके आ चुका है क्लास टेंथ के ncert संस्कृत में हम लोग ग्यारह पार्ट देखने वाले हैं।
Thank you.
इससे बैक जितना भी था हम उसको बना करके वीडियो आपको पीडीएफ के रूप में सेव कर दिया है। यहाँ पे प्लेलिस्ट में वहाँ से आप देख सकते हैं, बिल्कुल आप आसानी से वहाँ से सारा वीडियो देख सकते हैं, पीडीएफ पे पढ़ाए हुए हैं ना। और आज मैं आप लोग को यहाँ पर देखिए, एक तरह से यहाँ पे बोर्ड नहीं है तो बोर्ड के तरह हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं लाइव में, ठीक है, लाइव की तरह, है ना। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर जो है ग्यारह पार्ट हम लोग है vyaghra pathik katha है। देखिए इतना इंटरेस्टेड है कि ये आपको बिल्कुल तरह से ये आज पढ़ लीजिए, मात्र आपको यहाँ से सात से दस मिनट के अंदर का वीडियो होगा और इसी में आप सारा चीज आपको इस चैप्टर का पूरा एक एक निचोड़ आपको याद हो जाएगा अभी कभी। ये मैं बिल्कुल तरह से आपको रियल बता रहा हूँ, सिर्फ आप देखिए यकीन करके उसके बाद फिर बोलेगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या कहता है ये व्याघ्र पथिका, पहले हम लोग ये जो है आपका पाठ परिचय होता है, ये जो है देखिए ये पाठ परिचय होता है, इतना बात आपको संक्षेप में लिखना होता है, दो लाइन में भी आप मेन पॉइंट इसमें से लिखना रहता है, ठीक है। और आपको संस्कृत में हिंदी में ही क्वेश्चन रहता है, डरने की बात नहीं है, घबराने की बात नहीं है, है ना। तो देखिए यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। कहता है अयम पाठ नारायण पंडित रचित रचितस्य हितोपदेश नामकस्य नीति कथा ग्रंथस्य मित्र लाभ नाम खंडात संकलितः। मतलब देखिए इसका हिंदी होता है कि यह पाठ, यह पाठ जो है नारायण पंडित के द्वारा रचित हितोपदेश नामक नीति कथा ग्रंथ का मित्रलाम खंड से संकलित है, मित्रलाम खंड से संकलित यानी लिया गया है। तो इस तरह से आप यहाँ पे आपको याद हो गया होगा कि यह पाठ नारायण पंडित के द्वारा रचित, रचित हितोपदेश नाम, नामक नीति कथा ग्रंथ के मित्रलाम नामक खंड से संकलित है। तो ये आपको याद हो गया। चलिए आगे आपका भाई यहाँ पर देखता है, यहाँ पे कहता है हितोपदेश से बालका नाम मनोरंजनया नीति शिक्षानया च नाना कथा पशु पक्षी सम संबद्धा सर्विता। मतलब कहता है कि हितोपदेश, हितोपदेश में बालकों यानी बालकाना मतलब होता है बालकों के मनोरंजन के लिए, मनोरंजन के लिए नीति शिक्षा यानी नीति शिक्षा, नीति शिक्षण के लिए और अनेक पशु पक्षियों से जुड़ी कहानी जो है इसमें मिलता है। किसमें? तो हितोपदेश नामक यहाँ पर जो हितोपदेश नामक जो कथा ग्रंथ है उस किताब में ये सारे मिलता है। प्रस्तुत कथायाम लोभस्य दुष्परिणाम प्रकटयन्ति, यानी इस पाठ में, प्रस्तुत पाठ में लोभ के दुष्परिणाम यानी लोभ करने से क्या दुष्परिणाम होता है, क्या घाटा होता है, उसी के बारे में यहाँ पे प्रकट किया गया है। उसके बाद कहता है यहाँ पे पशु पक्षी कथा नाम मूल्य मानवना शिक्षार्थ प्रभुता भवति, और कहता है यहाँ पे कि पशु पक्षी कथा का मूल्य मनुष्य की शिक्षा के लिए प्रकट होती है। यानी पशु पक्षी की जो कहानी होता है वो मनुष्य के जीवन में कुछ न कुछ ज्ञान सिखाने के लिए होता है। जैसे कि बचपन में आप लोग पढ़े होंगे, नानी तेरी मोरनी को मोर ले गया, तो यहाँ पे पक्षी के बारे में लेकिन कुछ न कुछ इसमें नॉलेज भी है, तो यहाँ पे टीचर आपको बताते होंगे या फिर कार्टून आप लोग देखते होंगे लास्ट में बताता होगा कि इससे क्या सीखे, हमने ये सीखा है ना। तो चलिए यहाँ पे आप लोग काफ़ी हम समझ गए होंगे। तो यहाँ पे अब कहता है कि प्रभुत भवती, उसके बाद यहाँ पर कहता है इति यहाँ तो हो गया ना लोभ से दुष्परिणाम प्रकंते। उसके बाद है पशु पक्षी कथा मूल मानव शिक्षार्थ प्रभुतु भवती इति एता दृश्य भी कथा भी ज्ञाते। मतलब कहता है यहाँ पे कि ऐसा इस प्रकार के इस प्रकार के कथाओं से ज्ञात होती है और इसी तरह का नॉलेज आपको इस पाठ में भी मिलने वाला है। तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं इसका पाठ सारांश स्टार्ट होता है। दोस्तों ये आपका पाठ सारांश है ना, ये आपका पाठ सारांश है। यहाँ पे कहता है कसीचत वृद्ध व्याघ्र स्नातम स्नातः कुश हस्त सरस्वती रे ब्रूत भव भव पंथा। मतलब कहता है यहाँ पे कि कसीचत मतलब कोई बूढ़े बाघ, कोई बूढ़े बाघ। देखिए ये पहले बता चुके हैं मनोरंजन के लिए कहानी, ये नहीं कहेगा बूढ़े बाघ बोलता है कहीं। और बूढ़े बाघ क्या कहता है, स्नान नदी में स्नान कर करके वृद्ध व्याघ्र स्नातम कुश हस्त, और स्नान करके, स्नान करके यानी स्नान करके नहा करके और हाथ में कुश लिए हुए तालाब के किनारे बोल रहा था कि अरे रे रे पथिका भो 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 पंथा, अरे रे पथिका इदम स्वर्ण कंगनम ग्रहतम, और ये स्वर्ण कंगन को है ग्रहण करो, स्वर्ण कंगन ले लो। था हाथ में कुश लेकिन बोला था स्वर्ण कंगन है ले लो। यहाँ पर देख रहे हैं ना, दिखा रहा है इस पंथा को, है ना। यानी पंथा मतलब होता है पथिक होता है, यानी राही होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं राही जा रहा है रोड से, वही है ना। उसके बाद आपको कहता है, अगर मैं चाहूँ तो सिर्फ दोस्तों आपको हिंदी इसका सुना दूंगा, आपको याद हो जाएगा। फिर क्या होता है देखिए, वो ब्राह्मण जब आ, आ जाता है तब तो उसके द्वारा किसी लोहा क्रिश्चियन के नाचित पंथे पंथे नालोचितम, यानी देखिए एक जो है यहाँ पर जब इतना बात सुनता है ना, सोने का गहन ग्रहण करो, तो इसके बाद लोगों सब आकृष्ट हुए, सभी लोग क्या हुए आकृष्ट हुए, करिए यार कौन सोने का मतलब दे रहा है यहाँ पे, क्या करते हैं कंगन है। तो देख करके पथिक के द्वारा एक पथिक जो उसी में जा रहा था तो सोचा गया कि यह भाग्य से ही संभव होता है। उसके द्वारा क्या सोचा गया, यह भाग्य से ही संभव, भाग्यनति संभवती, यानी भाग्य से ही संभव होता है। और ऐसा सोच कर वो देखिए जाने वाला था, इसका काम होने वाला था, है ना, संभव होता है। किंतु इसमें आत्मसंदेह वाले कार्य में सुकाम नहीं करना चाहिए। कहता है लेकिन आत्मदेह यानी आत्मसंदेह नहीं करना चाहिए और जा करके झट से ले लेना चाहिए। बेहुदा का आया हुआ था मृत्यु काल, समझ है ना, समझते हैं ना, बाघ कहीं कंगन देता है वो तो मौत देगा ना, होता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ दिया गया है, आपका श्लोक दिया गया है। कहता है श्लोक का हिंदी अगर आप लोग जानिएगा, कहता है अनिष्ट के संसर्ग से सुलभ में भी शुभ गति नहीं होता, यानी आप गलत के साथ हैं तो सही में भी गलत नहीं होता है, क्योंकि विष के संसर्ग में अमृत के होते हुए भी मृत्यु निश्चित होता है ना। कहता है अनिष्ट के संसर्ग में यानी साथ से सुलभ में भी शुभ गति नहीं होती है, क्योंकि क्योंकि विष के संसर्ग में अमृत के होते हुए भी मृत्यु निश्चित होता है। यहाँ तक आप समझ चुके होंगे। अब देखिए ये पथिक ये क्या करता है, यहाँ पर देखिए, है ना, किंतु सर्वत्र सर्वत्र अर्थजने प्रवृत्ति संदेह एवं, लेकिन क्या सोचता है वो, लेकिन सभी जगह पर अर्थ, सभी जगह, किंतु सभी जगह अर्थ यानी धन अर्जन करने वाले काम में संदेह ही हो तो निश्चित ही क्या करता है, उसके द्वारा बोलता है निश्चित हो तो, तो वो सोचता है तो निश्चित करता हूँ, आवाज़ देते हुए बोलता है। फिर वो क्या करता है, आवाज़ देते हुए बोलता है, वो क्या कहता है कि तुम्हारा कंगन कहाँ है, कंकुत्र त्वम कंगनम, यानी कंगन कहाँ है। तो व्याघ्र हस्त प्रसार, यानी हाथ को दिखाते हुए क्या कहते हैं कि देखिए ये हमारा कंगन है। तो फिर क्या कहता है, देखिए वो कहता हाथ फैलाकर दिखाता है, पथिक कहता है तुझ जैसे, पथिक कहता है तुझ जैसे हिंसक प्राणी पर कैसे विश्वास करूं। फिर बाघ बोलता है सुनो रे पथिका, क्या बोलता है व्याघ्र, सुनो रे पथिका, मैं जब बचपन में यौवना, देख रहे हैं यौवना, यौवन दशाय दशायमति गुरुवृत्त आसमा आसाम, मतलब कहता है जब मैं युवा थे यानी जब जवान थे, तो कहता है मैं बहुत पहले जवानी में के दिनों में अत्यंत दुराचारी था, अनेक गाय अनेक मनुष्य को मेरे द्वारा जो है मृत्यु यानी वध करके मारा गया और इसलिए मैं वंशहीन हूँ। क्या बोला, मैं वंशहीन हूँ। बाघ बोलता है पथिक से यानी राही से, वंशहीन हूँ, है ना। तो उसके बाद क्या कहता है, तो वंशहीन हूँ इसलिए उसके कहता है इसके बाद किसी के द्वारा मैं भी आदेशित किया गया और कहता है कि किसी क्या यहाँ पर मिटा, किसी के द्वारा मैं भी आदेशित किया गया हूँ कि दान धार्मिक चर्तु भावना, और दान धर्म का काम करने से हमारा यह है पाप सब जो है धुल जाएगा, ठीक है। आदेश करके गले, और कहता है मैं जो है इतना स्नान करके और गले नक यानी हमारा दांत भी टूट गया है, नाखून गल गया है, मैं कैसे विश्वास के पात्र नहीं हूँ। बाघ देखिए फंसा रहा है जाल में पथिक को, पथिक तो बेचारा फंसेगा ना, और देखिए किस तरह से वो फंसेगा। तो फिर कहता है यहाँ पर ये लाइन आता है, लाइन का मतलब होता है ये महाभारत से लिया गया है, ठीक है। कुंती बोलती है कि गरीबों को भर दो, गरीबों को दो, दरिद्र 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 दान हरम कौनते, यानी दरिद्र को दान दो, जो ऐश्वर्य चाहते हैं उन्हें मत दो, जो धन ऐश्वर्य चाहते हैं उसे मत दो, है ना। जो रोग ग्रसित है उनका पथ्य ही उन, उनको ही दवा देना चाहिए, उन्हीं को काम करेगा। जो रोग रहित है उन्हें भला औषधि की क्या आवश्यकता है। तो ये सब लाइन का होता है, आप यहाँ पर लिख सकते हैं सुन करके। चलिए आगे यहाँ पर है तदत्र सरसी स्नात्वा, और क्या कहता है दूसरे के देने योग्य। उसके बाद कहता है अतः तालाब में स्नान करके सोने का कंगन ग्रहण करो, और बाघ बोलता है सोने का कंगन ग्रहण करो, मैं विश्वास दिला देता है पति को कि मैं नहीं मारूंगा। और फिर क्या करता है स्नान कृत्वा ग्रहण किया। फिर क्या करता है वो तालाब में, इसके बाद जैसे ही पथिक कपटी बाघ के वचन में फंस करके क्या करता है लोहात्र स्नान प्रवेशती, और जैसे ही कपटी बाघ के बात में फंस करके स्नान करने के लिए प्रवेश करता है त्वन महापंके निमग्नम, और क्या करता है महान कीचड़ रहता है, कीचड़ समझ दलदल जिसको बोलते हैं, दलदल में, और क्या करता है वो पथिक जो है स्नान प्रवेश करता है, वैसे ही महान कीचड़ में डूबकर भागने में असमर्थ हो जाता है, और वो पलयतम क्षम यानी भागने, पलायन करने में मतलब पलायन मतलब होता है भागने में वो अक्षम हो जाते हैं। पके पतिता दृष्टवा व्याघ्र वदत, और बाघ यह देख करके बाघ बोलता है, क्या बोलता है देखकर बाघ बोला, अरे भाई तुम कीचड़ में गिर गए हो, इसलिए मैं तुझे निकालता हूँ। ऐसा कह करके और वो क्या किया, अस्मद इत्यादि सने यानी सने सने यानी धीरे धीरे बाघ क्या किया, उसके नज़दीक आ गया। नज़दीक आ गया, फिर क्या होगा जी, नज़दीक आने के बाद क्या होता है, उसका सांप रफा दफा हो जाएगा ना। उसके बाद क्या करता है, उसका ज्ञान क्रिया के अभाव में जैसे क्या होता है कह करके पथिक के पास पहुंच गया और पथिक बेचारा को मार करके बाघ के द्वारा खा लिया गया है। इसीलिए यहाँ पे कहा गया है, क्या कहा गया है, देखिए इस लाइन के याद रखिएगा कि जिसकी इंद्रियां, कहा गया है कि जिसकी इंद्रियां वश में ना हो, क्या हो, जिसकी इंद्रियां वश में ना हो, है ना, यहाँ पर कहता है जिसकी इंद्रियां वश में नहीं है तथा जिसकी चित्त की क्रिया, उसकी चित्त की क्रिया नहीं, उनका काम जो है हाथियों के स्नान के समान होता है। जिसका मतलब इंद्रिया जो अपनी मन को बस में नहीं करता है उसका काम कैसा होता है, हाथियों के स्नान के समान होता है, अधूरा होता है। हाथी देखते हैं स्नान करते हैं अधूरा करते हैं हमेशा, पूरा स्नान कभी नहीं उसका हो पाता होगा, है ना। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या इसका ये लाइन हो गया, ये लाइन भी है, कहा गया है कंगनस के लोग। उसके कहता है इति चिंत्यानुसी चिंत्यना वासु व्याकरण व्यापृता खादिस्तम अतः उचित है। उसके बाद खा लिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका कंगन के लोभ से अत्यंत कठिन कीचड़ में फंसा हुआ पथिक बूढ़े बाघ के द्वारा पकड़कर मारकर खा लिया जाता है। अतः लोभ नहीं करना चाहिए, अत्याधिक लोभ नहीं करना चाहिए और काम के लिए लोभ को त्यागना भी नहीं चाहिए। इस तरह से दोस्तों आपका चैप्टर एंड होता है। यहाँ पे दस मिनट का वीडियो बन चुका है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोग को बाय, धन्यवाद।